यहाँ हमारे पास है 17 and 4 nines minus 12 and 2 thirds. तो इसे सब्ट्रैक्ट करने के लिए मैं इसके होल वाले पार्ट्स और fraction वाले पार्ट्स को एक साथ कर लूंगी। तो यहाँ मैं इसे लिख सकती हूँ, मैं यहाँ पर 17 4 नाइन्स को ऐसे लिख सकती हूँ और इसके ठीक नीचे मैं 12 एंड 2 थर्ड्स को लिख दूंगी। तो यहाँ है हमारे पास 12 जो कि ठीक हमारे इस होल वाले पार्ट के नीचे मैंने लिखा है, और यहाँ पर है मेरा 2 थर्ड्स जो कि मैंने fraction वाले पार्ट के नीचे लिखा है, और मुझे यहाँ पर इसमें से 12 टू थर्ड्स को घटा देना है। तो पहले हम बात करेंगे यहाँ पर इन fraction वाले पार्ट्स की। तो हमें 4 नाइन्स में से 2 थर्ड्स घटाना है और यहाँ पर हमारे डिनोमिनेटर सेम नहीं है, इसलिए हमें यहाँ इनका एक कॉमन डिनोमिनेटर निकालना होगा। और किन्हीं भी fractions के डिनोमिनेटर्स का लीस्ट कॉमन मल्टीपल एक अच्छा कॉमन डिनोमिनेटर होता है। तो हम यहाँ पर 9 और 3 का लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालेंगे और ऐसा करने के लिए मैं 9 के मल्टीपल्स लेती जाऊंगी। तो 9 का पहला मल्टीपल, पहला मल्टीपल तो 9 ही होता है, तो 9 9 से डिविजिबल है कम्प्लीटली और 9 3 से भी कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो हम कह सकते हैं कि 9 और 3 का लीस्ट कॉमन मल्टीपल ये 9 के ही बराबर है। ये वो सबसे छोटा नंबर है जो कि 9 और 3 दोनों से ही कम्प्लीटली डिविजिबल है। लेकिन अगर 9 3 से डिविजिबल नहीं होता तो हम यहाँ आगे बढ़ते रहते, हम यहाँ पर इसका दूसरा मल्टीपल लेते जो कि 18 होता और फिर चेक करते कि क्या 18 डिविजिबल है 3 से, और इस तरीके से हम आगे बढ़ते रहते। लेकिन हमारा काम यहाँ 9 से चल जा रहा है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 9 इन दोनों का लीस्ट कॉमन मल्टीपल है, इसलिए हमें आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। तो मैं इस चीज को यहाँ दोबारा लिख लेती हूँ। तो यहाँ पर है मेरे पास 17 4 नाइन्स को हमें एक ऐसे fraction में लिखना है जिसका कि डिनोमिनेटर 9 के बराबर हो, और 4 नाइन्स का डिनोमिनेटर तो पहले से ही 9 है, यानी कि यहाँ पर मेरा 4 नाइन्स ही आएगा। इसी तरीके से अगर हम 12 टू थर्ड्स को देखें तो यहाँ पर मेरा होल वाला पार्ट है 12 और मुझे यहाँ पर इस fraction पार्ट को एक ऐसे fraction में बदलना है जिसका कि डिनोमिनेटर 9 के बराबर हो। तो 3 से 9 तक पहुंचने के लिए मुझे 3 को 3 से मल्टीप्लाई करना होता है, और क्योंकि ये काम मैं डिनोमिनेटर में कर रही हूँ इसलिए मुझे ये न्यूमरेटर में भी करना होगा ताकि मेरे इस fraction की वैल्यू में कोई भी चेंज ना आए। तो 2 टाइम्स 3 ये हो जाता है 6 के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि 2 थर्ड्स और 6 नाइन्स ये एक ही चीज रिप्रेजेंट करते हैं, ये दोनों दरअसल सेम नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब हमें 17 एंड 4 नाइन्स में से घटाना है 12 एंड 6 नाइन्स को। तो चलिए अब हम इन fraction वाले पार्ट्स को घटा लेते हैं। लेकिन ये क्या, 4 नाइन्स तो 6 नाइन्स से छोटा होता है, तो हम एक छोटे fraction में से एक बड़ा fraction कैसे घटाएंगे?
तो इसके लिए हम 17 एंड 4 नाइन्स को रीग्रुप कर देंगे। मैं 17 को 16 प्लस वन लिख सकती हूँ और इस 1 को मैं यहाँ पर 4 नाइन्स में ऐड कर दूंगी। तो अगर मैं इस 1 को यहाँ पर ऐड करती हूँ तो यहाँ पर मेरे पास सिर्फ 16 बचेगा और यहाँ पर हम ऐड करेंगे 1 और 1 को हम 9 नाइन्स लिख सकते हैं। 9 नाइन्स 1 के ही बराबर होता है। तो 4 नाइन्स प्लस 9 नाइन्स ये हो जाएगा कुल मिलाकर 13 नाइन्स के बराबर। तो यहाँ पर हमारा मिक्स नंबर इसे हमने बदल लिया है 16 एंड 13 नाइन्स में। यहाँ पर अगर हम 13 नाइन्स को एक मिक्स नंबर में बदलेंगे तो ये 1 एंड 4 नाइन्स के बराबर होगा और ये 1 16 में जुड़कर 17 हो जाएगा और ये बराबर होगा 17 4 नाइन्स के ही। तो यहाँ पर हमने बस थोड़ी सी रीग्रुपिंग की है ताकि हमें यहाँ पर एक ऐसा fraction मिले जो कि बड़ा हो 6 नाइन से, ताकि हम यहाँ इसमें से 6 नाइन्स को घटा सकें। तो अगर मेरे पास किसी चीज का 13 है और उसमें से मुझे 6 घटाना है, यहाँ पर मेरे पास 1 नाइन्स का 13 है और मुझे 6 नाइन्स घटाने हैं, तो यहाँ मेरे पास कुल कितने नाइन्स बचेंगे? तो 13 माइनस 6 ये होता है 7 के बराबर। तो मेरे पास बचेंगे 7 नाइन्स। और अब हम अपने इस होल वाले पार्ट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास बचा है 16 और 16 माइनस 12 ये होता है 4 के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि 17 and 4 nines minus 12 and 2 thirds ये बराबर है 4 एंड 7 नाइन्स के।